फिसलूनिक्यों के नाम पॉलुस प्रेडित की पहली पत्री दूसरा अध्याय हे भाईयों, तुम आप ही जानते हो कि हमारा तुम्हारे पास आना वियर्थ न हुआ बरन तुम आप ही जानते हो कि पहले पहल फिलिप्पी में दुख उठाने और उपद्रव सहने पर भी हमारे परमेश्वर ने हमें ऐसा ही आओ दिया कि हम परमेश्वर का सुसमचार भारी विरोधों के होते हुए भी तुम्हें सुनाए क्योंकि हमारा उपदेश न भराम से है और न अशुधता से और न चल के साथ है पर जैसा परमेश्वर ने हमें योग्य ठहरा कर सुसमचार सूपा हम वैसा ही वरणन करते हैं और इसमें मनुश्यों को नहीं परंतु परमेश्वर को जो हमारे मनों को जाचता है प्रसन करते हैं क्योंकि तुम जानते हो कि हम न तो कभी लल्लो पत्तों की बातें किया करते थे और न लोव के लिए बहाना करते थे परमेश्वर गवा है और यदिपी हम मसीह के प्रेरित ह तुम पर बोज डाल सकते थे, तो भी हम मनुश्यों से आदर नहीं चाहते थे, और ना तुम से, न और किसी से, परन्तु जिस तरह माता अपने बालकों का पालन पोशन करती है, वैसे ही हमने भी तुम्हारे बीच में रहकर कोमलता दिखाई है, और वैसे ही हम तुम्हारी ला गए थे, क्योंकि हे भाईयो, तुम हमारे परिश्रम और कष्ट को स्मरण रखते हो, कि हमने इसलिए रात दिन काम धंदा करते हुए, तुम में परमेश्वर का सुसुमचार प्रचार किया, कि तुम में से किसी पर भार न हो, तुम आप ही गवहा हो, और परमेश्वर भी, कि तुमारे बीच में जो विश्वास रखते हो, हम कैसी पवित्रता और धर्मिक्ता और निर्दोष्टा से रहे, जैसे तुम जानते हो कि जैसा पिता अपने बालकों के साथ बरताव करता है, वैसे ही हम तुम में से हर एक को भी उपदेश करते और शांती देते और समझात कि तुम्हारा चाल चलन परमेश्वर के योग्य हो, जो तुम्हें अपने राज्य और महिमा में गुलाता है, इसलिए हम भी परमेश्वर का धन्यवाद निरंतर करते हैं, कि जब हमारे द्वारा परमेश्वर के सुसमचार का वचन तुम्हारे पास पहुँचा, तो तुम कि तुम हे भाईयो, परमेश्वर की उन कलीस्याओं की सी चाल चलने लगे, जो यहूदिया में मसी इश्व में है, क्योंकि तुमने भी अपने लोगों से वैसा ही दुख पाया, जैसा उन्होंने यहूदियों से पाया था, जिन्होंने प्रभु इश्व को और भविश्व दुखताओं को भी मार डाला और हमको सताया, और परमेश्वर उन से प्रसंद नहीं, और वे सब मनुश्यों का विरोध करते हैं, और वे अन्यजातियों से उनके उध्धार के लिए बातने करने से हमें रोकते हैं, कि सदा अपने पापों का नपुआ भरते रहें, पर उन भ्यानक प्रकोप आप हुचा है, हे भाईयों, जब हम थोड़ी देर के लिए मन में नहीं, बरन प्रगट में तुमसे अलग हो गए थे, तो हमने बड़ी लालसा के साथ तुम्हारा मुह देखने के लिए और भी अधिक यत्न किया, इसलिए हमने अर्थात मुझ पॉलूस एक बार नहीं, बरन दो बार तुम्हारे पास आना चाहा, परन्तु शैतान हमें रोके रहा, भला हमारी आशा या आनंद या बड़ाई का मुकुट क्या है, क्या हमारे प्रभुईश्यू के सम्मुक उसके आने के समय तुम ही न होगे, हमारी बड़ाई और आनंद तुम ही प्रभुईश्यू प्रभुईश्यू